सोलन में आयोजित पत्रकार वारता के दौरान भाजपा महिला मोर्चा की राष्ट्रिय उपाध्यक्षा रश्मी धरसूद ने तीन तला के फैसले को सराहनिय बताते हुए कहा कि पिछले भत्तर वर्षों से मुसलिम महिलाएं तीन तला का दंश जेल रही थी। उन्होंने कहा कि राज्यसभा में तीन तला के फैसले का पास होना सराहनिया है वह इस बिल के पास होने से मुसलिम महिलाओं को लाभ होगा उन्होंने राज्यसभा में इस बिल के पास होने पर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी का आभार जताया और कहा कि प्रधान मंत्री ने महिला शशक दिलाने की बात कही थी और इसे करके भी दिखाया है उन्होंने कहा कि राज्य सभा में तीन तलाक बिल पास होने से मुस्लिम समुदाय की महिलाओं को न्याय मिला हैं उन्होंने कहा कि इस बिल के पास होने से प्रधान मंत्री ने महिला शशक्तिकरण की ओर अधिक बल दिया है एक सवाल के जवाब में उन्होंने कहा कि सोलन में हो रहे दुशकरम के मामलों पर भी महिला मूर्चा गौर करेगी जब अपना किस्सा लड़ा था तो 35 साल के बात अब कहीं जाकर भारतिये मुस्लिम बहनों को एक मान सम्मान के साथ जिने का अधिकार मिला है उसके लिए हम नरेंदर भाई मोधी को पूरी हिमाचल की महिला मूर्चा जो है वो अभिनंदन साधुबार देती है कि उन्होंने य कर निवेदन बात रखना चाहूंगी कि महिला मूर्चा संवेदन चील है अधिका जिन बच्टियों के साथ है और ये एक सराहनी अकारे हैं लेकिन यदि महिलाओं पर दुशकरम की बात की जाए तो वे प्रति दिन बढ़ते जा रहे हैं सोलन जिला में पिछले तीन माह में करेब तीस मामले बलातकार के सामने आये हैं उस पर महिला मोर्चा खामोश है क्या भाजबा के मोर्चो का कार्य सिर्फ सरकार की वाहवाही करना है या पीडितों के साथ खड़े होकर उन्हें सांत्वना भी प्रदान करना है महिला आयोग के अजहक्षा भी जिला सोलन से हैं लेकिन जिला सोलन में महिलाओं पर अपराद का ग्राफ तीवर गती से बढ़ रहा है Bureau Report City Channel सोलन